दोस्तों, आज हम एक अत्यंत महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा करने जा रहे हैं, जो न केवल भारत और भूटान के भविष्य को प्रभावित कर सकता है, बल्कि यह एक नया मोड़ भी ला सकता है। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भूटान के प्रधानमंत्री शेरिंग टोबगे से मुलाकात की। यह मुलाकात साधारण नहीं थी, इसमें गहरे राजनीतिक और आर्थिक निहितार्थ छिपे हैं। भूटान ने पीएम मोदी से गेलेफू नामक एक नए शहर के विकास की अपील की है। क्या आपने सोचा है कि इस शहर के पीछे की रणनीति क्या हो सकती है? गेलेफू का नाम सुनकर आपके मन में क्या आता है? क्या यह एक साधारण स्थान है या फिर इसके भीतर छिपी हुई संभावनाएं हैं? पिछले एक साल से यह परियोजना भूटान के लिए एक सपना बन चुकी है और अब यह सपना चीन की बढ़ती घुसपैठ के साय में है। जी हां दोस्तों, हाल ही में चीन ने भूटान की सीमाओं में घुसपैठ की है और लगभग 22 नए गांवों का निर्माण कर दिया है। क्या यह एक नई रणनीति है? क्या चीन भूटान को अपने जाल में फंसाने की कोशिश कर रहा है? भूटान की सरकार अब भारत से मदद की तड़प कर रही है। अगर गेलेफू का निर्माण सफल होता है तो क्या यह चीन की गतिविधियों के खिलाफ एक मजबूत मोर्चा तैयार कर सकता है? यह शहर कार्बन न्यूट्रल होने का दावा करता है, लेकिन क्या इसका उद्देश्य केवल पर्यावरण की रक्षा करना है या यह एक बड़े राजनीतिक खेल का हिस्सा है? पिछले साल भूटान और चीन के बीच डोकलाम में हुई तनातनी ने पूरे क्षेत्र में हलचल मचा दी थी। अब भूटान की चिंता सिर्फ विकास की नहीं, बल्कि अपनी सीमाओं की सुरक्षा की भी है। इस मौजूदा स्थिति में भारत को कई महत्वपूर्ण कदम उठाने चाहिए। क्या हम इस सुनहरे अवसर का लाभ उठाने के लिए तैयार हैं? गेलेफू और कोकराझार के बीच रेलवे लिंक का निर्माण भारत के लिए एक नई दिशा प्रदान कर सकता है। यह एक बड़ा सवाल है, क्या हम इस मौके को गंवा देंगे? श्रीलंका का हाल आपके दिमाग में है। हमने देखा है कि एक गलती ने कैसे स्थिति को उलट दिया। क्या हम दोबारा वही गलती करेंगे? जब हम प्रस्तावित गैलिफ परियोजना की रणनीतिक तस्वीर को समझते हैं तो यह स्पष्ट हो जाता है कि दांव सिर्फ क्षेत्रीय विकास से कहीं अधिक ऊंचे हैं। शुरुआत में इस कार्बन न्यूट्रल शहर को एक पर्यावरणीय पहल माना गया, लेकिन अगर हम गहराई से देखें तो इसमें एक दूरगामी रणनीति भी नजर आती है। गालेफू का भारत, भूटान और चीन के त्रिकोणीय संगम पर स्थित होना इसे विशेष महत्व देता है, खासकर हाल ही में चीन की बढ़ती नजरों के संदर्भ में। जब चीन भूटान के कुछ हिस्सों पर अपना दावा मजबूत कर रहा है, तब गालेफू जैसी परियोजना भूटान के लिए एक महत्वपूर्ण जवाब हो सकती है।
इस शहर के माध्यम से भूटान केवल एक पर्यावरणीय मिसाल पेश नहीं करेगा, बल्कि यह भारत और भूटान दोनों के लिए सुरक्षा कवच के रूप में उभरेगा। इसके जरिए भूटान वैश्विक स्तर पर एक ऐसी पहचान बनाएगा जो चीन के विस्तारवादी नजरिए को चुनौती दे सकती है। भारत के लिए भी इस परियोजना में गहरी दिलचस्पी होना स्वाभाविक है। गैलिफ की सफल स्थापना भारत भूटान के संबंधों को और मजबूत करेगी और चीन के रणनीतिक घेराव का जवाब भी देगी। अगर हम एकजुट होकर इस अवसर का सही इस्तेमाल करते हैं तो यह न केवल भूटान के विकास के लिए, बल्कि भारत की सुरक्षा और क्षेत्रीय स्थिरता के लिए भी एक बड़ा कदम होगा। इस परियोजना से जुड़े कई पहलुओं पर अंतर्राष्ट्रीय समुदाय की नजर होगी। गैलेफू केवल एक कार्बन न्यूट्रल शहर का उदाहरण नहीं बनेगा, बल्कि इसके माध्यम से भूटान अपनी संप्रभुता और स्वतंत्रता को भी मजबूत करेगा। गैलेफू एक नई शुरुआत का प्रतीक होगा, एक ऐसी शुरुआत जो न केवल पर्यावरणीय संरक्षण को प्राथमिकता देती है, बल्कि एशिया में बदलते शक्ति संतुलन की दिशा भी तय कर सकती है। गैलेफू परियोजना के पीछे की असली कहानी केवल आर्थिक विकास तक सीमित नहीं है। यह एक ऐसे भविष्य की कुंजी बन सकती है जहां भूटान अपनी स्वतंत्रता, सांस्कृतिक धरोहर और कूटनीतिक दृष्टिकोण को और प्रभावशाली तरीके से परिभाषित कर सके। यह परियोजना एक सशक्त संकेत है कि भूटान अब केवल आर्थिक आत्मनिर्भरता की दिशा में नहीं, बल्कि अपने वैश्विक प्रभाव को भी ध्यान में रख रहा है। गैलेफू की स्थिति भारत भूटान सीमा पर होने से इसे सामरिक महत्व प्राप्त है, जबकि चीन अपने बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के माध्यम से हर देश को अपने साथ जोड़ने की कोशिश कर रहा है। वहीं गैलेफू का निर्माण भूटान को इस क्षेत्रीय प्रतिस्पर्धा में एक अलग पहचान दिला सकता है। भविष्य में गैलेफू सिर्फ एक आर्थिक हब नहीं, बल्कि भूटान के कूटनीतिक उद्देश्यों को दिशा देने का केंद्र भी बन सकता है। यह संभव है कि गैलेफू भूटान के इतिहास में एक निर्णायक मोड़ साबित हो, जिसमें इस छोटे से राज्य में एक बड़े क्षेत्रीय शक्ति बनने की क्षमता दिखती है। गैलेफू के माध्यम से भूटान दुनिया को दिखा सकता है कि वह केवल प्राकृतिक सुंदरता का एक शांतिपूर्ण देश नहीं है, बल्कि एक मजबूत कूटनीतिक और आर्थिक शक्ति के रूप में भी उभर सकता है। गैलेफू परियोजना को महज आर्थिक विकास के कदम के रूप में समझना एक बड़ी भूल हो सकती है। यह वास्तव में भूटान की अपनी पहचान को पुनः परिभाषित करने का एक प्रयास है, जो इसे वैश्विक मंच पर एक नया स्थान दिला सकता है। इस प्रकार गैलेफू न केवल भूटान के लिए, बल्कि पूरे क्षेत्र के लिए एक महत्वपूर्ण अध्याय होगा, जो यह दर्शाएगा कि विकास और कूटनीति का सामंजस्य कैसे बनाया जा सकता है। भूटान, जो अब तक एक शांतिप्रिय, पारंपरिक और प्रकृति प्रेमी देश के रूप में जाना जाता था, अब गेलेफू जैसे महत्वपूर्ण औद्योगिक क्षेत्र के माध्यम से विश्व पटल पर अपनी क्षमता का संकेत दे रहा है। इस परियोजना से भूटान की अर्थव्यवस्था में नई जान आएगी, लेकिन यह उस शक्ति की नींव भी रखेगी जिसका उपयोग भूटान भविष्य में अपनी संप्रभुता और कूटनीतिक हितों के लिए कर सकता है। गेलेफू के विकास को लेकर भूटान के लिए यह परियोजना एक गेम चेंजर साबित हो सकती है। यदि गेलेफू को एक आर्थिक हब में बदला जाता है तो यह देश की आर्थिक निर्भरता को बदलने का अवसर प्रदान करेगा। भारत और चीन के बीच घिरे होने के बावजूद गेलेफू को एक औद्योगिक और व्यापारिक केंद्र के रूप में उभारने से भूटान के पास अपने हितों की रक्षा के लिए अतिरिक्त साधन होंगे। इससे भूटान को आर्थिक और कूटनीतिक रूप से आत्मनिर्भर बनने का मौका मिलेगा, जिससे देश को अपनी कूटनीति में और अधिक स्वतंत्रता और विविधता मिलेगी। भविष्य में गेलेफू का विकास केवल भूटान के लिए ही नहीं, बल्कि पूरे हिमालय क्षेत्र के लिए एक मॉडल बन सकता है, जहां स्थिरता और प्रगति के बीच संतुलन साधा जा सकता है। यह परियोजना भूटान के युवा नागरिकों को भी एक नए युग की ओर प्रेरित करेगी, जहां वे देश की विकास योजनाओं का हिस्सा बनकर न केवल आर्थिक बल्कि सांस्कृतिक और कूटनीतिक रूप से भी सशक्त बन सकें। गेलेफू का विकास यह संकेत देता है कि भूटान अब उस पारंपरिक सीमित दृष्टिकोण से बाहर निकलकर एक नए युग की ओर बढ़ने का साहस कर रहा है। गेलेफू परियोजना की सफलता भूटान के लिए केवल आर्थिक लाभ से कहीं अधिक है। यह उसके आत्मनिर्भरता और आत्मविश्वास की दिशा में एक बड़ा कदम है। यह परियोजना उस छोटे से हिमालय राष्ट्र को न केवल अपने पड़ोसियों के बीच एक मजबूत आर्थिक इकाई के रूप में स्थापित करेगी, बल्कि भूटान को अंतर्राष्ट्रीय मंच पर भी एक महत्वपूर्ण खिलाड़ी के रूप में उभरने में मदद करेगी। इस प्रकार गेलेफू परियोजना न केवल भूटान के आर्थिक विकास का मार्ग प्रशस्त करती है, बल्कि एक नई पहचान, आत्मनिर्भरता और वैश्विक स्तर पर प्रभावी भूमिका निभाने की दिशा में भी महत्वपूर्ण कदम है।